आजकल की audience फिल्मों में टिपिकल hero से ज़्यादा एक ऐसे कैरेक्टर को देखना पसंद करती है जो ज़्यादा रिलेटेबल होता है। सो that आजकल फिल्मों में anti hero के कैरेक्टर को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। बेसिकली anti hero एक ऐसा कैरेक्टर होता है जिसमें टिपिकल hero वाली सभी क्वालिटीज नहीं होती। In short we can say कि एक anti hero सही काम को गलत तरीके से करता है। रिसेंटली जवान के ट्रेलर में हमने shahrukh khan को इसी अवतार में देखा था। सो आज की वीडियो में हम आपको इंडियन Cinema के Best एंटी हीरोज के बारे में बताएंगे, which is my favourites.
Pushpa नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फायर है मैं।
Number 10, Devaki Sabharwal in Mom. Sridevi ने mom movie में देवकी का कैरेक्टर प्ले किया था, जो एक बायोलॉजी टीचर होती है। देविका का कैरेक्टर एक स्ट्रॉन्ग एंड डिटरमाइंड वुमेन होता है जो अपनी बेटी का बदला लेती है, जिसका कुछ लोग मिलकर गैंग रेप करते हैं। अपनी बेटी को जस्टिस दिलवाने के लिए देवकी नियम और कानून की सभी बाउंड्रीज को क्रॉस करती है। That makes her an anti hero character. Definitely Devaki का कैरेक्टर बहुत ही वेल रिटन था। That's why as audience we don't feel anything wrong.
Bholenath पे भरोसा रखो, भगवान सब ठीक कर देगा।
भगवान हर जगह नहीं होता है डीके जी।
पता है, इसलिए तो उसने माँ बनाई है।
Number 9, Haider Mir in Haider. After Shah rukh khan Bollywood में shahid kapoor as anti hero बहुत ही best चॉइस है। He is the poster boy of anti heroes और उन्होंने अब तक जितने भी एंटी हीरोज के कैरेक्टर प्ले किए हैं, everyone likes it. But in Haider Shahid gives a stellar performance. Film में दिखाया जाता है कि अपने अंकल और मदर से बिट्रेयल के बाद हैदर एक anti hero बन जाता है एंड we can see कि रिवेंज लेने के लिए वो कितना पागल हो जाता है। इस film के जरिए हमें ह्यूमन नेचर के डार्केस्ट साइड को दिखाया गया है। ये film आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी that what is right and wrong.
Hello, आवाज आ रही है आप लोगों को? Hello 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 hello.
Number 8, Raghav in Badlapur. Badlapur Varun Dhawan के कैरियर की best मूवीज में से एक मानी जाती है, जिसमें उन्होंने राघव पुरोहित का कैरेक्टर प्ले किया था। राघव एक बहुत ही ग्रे कैरेक्टर होता है। मूवी के स्टार्टिंग में उसे एक बहुत ही लविंग और जेंटल फैमिली मैन की तरह दिखाया जाता है, but in second half we can see his other side, कैसे वो अपना रिवेंज लेने के लिए कई इनोसेंट लोगों की जान ले लेता है। But along with that we also feel कि उसके पास अपने क्राइम्स को जस्टिफाई करने के रीजंस होते हैं। He has lost his world और उसके बाद एज audience हम भी कंफ्यूज हो जाते हैं that Raghav is right और रॉन्ग।
नाव काय तुझं?
रघु।
काय?
रघु।
घेतली काय?
मर्डर केले।
Number seven, Akash in Andhadhun. ऐसे कई लोग हैं जो ये समझते हैं कि आकाश का कैरेक्टर एक hero था, but in my opinion Andhadhun एक ऐसी film है जो ह्यूमन नेचर के कई लेयर्स को इंट्रोड्यूस कराती है। film में हम देखते हैं कि कैसे आकाश ब्लाइंड होने की एक्टिंग करता है just to get sympathy from others and till end of the movie वो यही करता है। खुद के सर्वाइवल के लिए आकाश कई गलत चीजें करता है जो उसे एक anti hero बनाती है। इस मूवी को श्रीराम राघवन ने डायरेक्ट किया था एंड ही नोज कि ऐसे कैरेक्टर को कैसे बिल्डअप किया जाता है and that's why we also sympathise with Akash.
ऑटो ने रास्ता रोका है।
पीछे ऐश्वर्या राय का फोटो लगा है क्या?
Number six, Vidya Bagchi in Kahaani. I think Vidya Balan एक ऐसी एक्ट्रेस है जिन्होंने बॉलीवुड में फीमेल ओरिएंटेड मूवीज का कल्चर शुरू किया and Kahaani is one of them. Film में विद्या का कैरेक्टर खुद को जस्टिस दिलाने के लिए एक ऐसा प्लान बनाती है जो पूरी तरह से सही तो नहीं होता है। पूरी film के दौरान we believe कि विद्या एक प्रेग्नेंट वुमेन है जो अपने मिसिंग हस्बैंड की तलाश करती है, but in the last we got shocked and till now इस film का क्लाइमैक्स बॉलीवुड के सबसे शॉकिंग क्लाइमैक्स में से एक है।
अर्नब को पाने के लिए मिलन को ढूंढना पड़ेगा और जिस दिन मिलन मिल जाएगा उस दिन अर्नब भी मिल जाएगा।
Number five, Susanne Johannes in Saat Khoon Maaf. Saat Khoon Maaf Bollywood underrated dark thriller comedy movie में से एक है जिसमें प्रियंका चोपड़ा ने सुसन्ना का कैरेक्टर प्ले किया था। सुसन्ना एक ऐसी वुमेन होती है जो प्यार की तलाश में होती है और इस तलाश में वो अपने साथ हस्बैंड का मर्डर कर देती है, जिसमें से कई जस्टिफाइंग होती है तो कुछ actually wrong. Despite being underrated, इस film के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। film में प्रियंका चोपड़ा ने अपने करियर की best परफॉर्मेंस दी थी, who brings life to the character.
तमाम उम्र सच्चे प्यार की तलाश में खाना बदहोश रही।
उसने कहा कि मुझमें कोई कमी नहीं।
Number four, Rocky in KGF. KGF is the one of the most successful franchise film of Indian cinema and Rocky का character most loved anti hero characters में से एक है। film में हम देख पाते हैं कि कैसे अपने माँ के वादे को पूरा करने के लिए रॉकी एक गैंगस्टर की लाइफ चुनता है, लेकिन वो सिर्फ गलत के साथ गलत करता है, क्योंकि पूरी film में हम कहीं भी उसे इनोसेंट लोगों के साथ गलत करते हुए नहीं देखते हैं। एंड लाइक द film, लोग भले ही यश का रियल नेम नहीं जानते, लेकिन वो उन्हें एज ए रॉकी जरूर जानते हैं।
Since 1951.
Number three, Vedha in Vikram Vedha. Vikram Vedha एक ऐसी film है जिसने सही और गलत की डेफिनेशन ही बदल दी and this is very impactful movie. Film में वेदा एक ग्रे कैरेक्टर होता है जो एक गैंगस्टर होता है, जबकि विक्रम का कैरेक्टर एक hero होता है। लेकिन film के दौरान जब हम वेदा की कहानी सुनते हैं तो हमें रियलाइज होता है कि दुनिया में कुछ भी पूरी तरह से सही और गलत नहीं है। It's all a matter of perspective. ये क्राइम थ्रिलर film होने के बावजूद भी ये film हमें कई मॉरल लेसन्स सिखाती है that can make everyone think.
एक कहानी सुनाओ सर।
Number 2, Vijay Salgaonkar in Drishyam. Vijay Salgaonkar Bollywood के मोस्ट लव्ड कैरेक्टर्स में से एक है। ये एक ऐसा कैरेक्टर है जिससे हम सभी खुद को रिलेट करते हैं। film में विजय एक ऐसा आदमी होता है जो अपने फैमिली को प्रोटेक्ट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। डिस्पाइट ऑल ऑफ दिस, हम सभी ये चाहते हैं कि Vijay win this battle. Vijay एक ऐसा anti hero character है जो भले ही एजुकेटेड नहीं होता, but he play smart and intelligent by words.
कहाँ है?
मुझे नहीं पता, हम लोग तो घर पे थे ही नहीं।
Number 1, Ajay Sharma in Baazigar. Romance के किंग कहलाने वाले Shahrukh khan ने anti hero वर्ड को इंट्रोड्यूस कराया था एंड वी कैन से कि उन्हीं के कारण बॉलीवुड में anti hero कैरेक्टर को भी इम्पोर्टेंस मिली। बाजीगर film में शाहरुख ने अजय शर्मा का कैरेक्टर प्ले किया था, जो रिवेंज लेने के लिए कई ऐसे चीजें करता है जो बहुत गलत होती है। From lying about his past to killing the girl who loves him, he does all the wrong things. Shahrukh के लिए ये film गेम चेंजर प्रूव हुई थी, जिसने रातों रात उन्हें स्टार बना दिया।
मैं तुम्हें आजाद कर रहा हूं, मुझे माफ कर देना।
So this were my favourite anti hero characters. Video खत्म करने से पहले do let us know in the comment section की आपको किस तरह का कैरेक्टर अच्छा लगा है, hero और anti hero. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और इसी तरह जाते जाते सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।